शेर भूका है इस बल्ले बाज के अर्दशतक पर फिदा हुए सूरे कुमार यादा सोचल मीडिया पर शेर कर दिये आकरे राज़कोड टेस्ट मैच में डेब्यू करने के बाद से सर्फराज खान के बल्ले से लगाता रन निकल रहे हैं चोथे टेस्ट में बेन स्टॉक्स के माइन गेम का शिकार होने के बाद सर्फराज खान ने शुकरबार को वापसी करते हुए महमान टीम के खिलाब एक और शांदार पारी खिली दर्मशाला में पांच में टेस्ट के दूसरे दिरन सर्फराज ने अपने टेस्ट करियर का तीसरा आठदश तक जड़ा सर्फराज खान ने 60 गेंद पर 56 रन की पारी खिली मुंबई के इस बल्ले बाजी शमता से T20 किंग सूरे कुमार यादव बहुत प्रभावित हुए है सूरिया ने सर्फराज की फोटो शेयर करते हुए उनकी तारीफ की सूरे कुमार ने लिखा शेयर भूका है सर्फराज ने पारी के दोरान जिन गेंदों का सामना किया उनमें से 93 फीजदी गेंद उन्होंने मेडल की और केबल तीन गेंद उनसे बीट हुई उस आकड़े का स्क्रीन शॉट अपनी इंस्टाग्राम इस्टोरी पर साज़ा करते हुए सूरी कुमार ने इसे कैप्शन दिया शेयर भूका है सूरी कुमार ने किया था प्रेरित सूरी कुमार सर्फराज के बहुत बड़े प्रशन सक रहे हैं क्योंकि दौनों किर्केटर एक ही राज़ टीम के लिए खिलते हैं वैस सूरी कुमार ही थे जिन्होंने सर्फराज के पिता नौशाद को अपने बेटे का डेब्यू देखने के लिए राज़कोट जाने के लिए प्रेरित किया था सूरी कमार ने एक वीस नौट जारी कर उन्हें राज़कोट जाने के लिए प्रेरित किया था सर्फराज के पिता ने किया था खुलासा इस पोर्ट इस्टार के हवाले से अपने वाइस नोट में सूरिया ने कहा था कि पिछले साल नागवर में जब मुझे टेस्ट कैप मिली तो मेरा परिवार मेरे साथ था वह हम सभी के लिए एक यादगार पल था आपको वहां रहना होगा इसका खुला सा सरफराज के पिता ने भी किया था